Hello students, welcome to my channel CHANDRA ACADEMY. I am Chandrashekhar Singh और आज मैं आप लोगों को narration के बारे में बताने जा रहा हूँ। narration का अर्थ होता है कथन। narration ग्रामर का एक टफ टॉपिक लोग समझते हैं, लेकिन बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है, इसे हम आसानी से समझ सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि narration क्या है। narration का अर्थ होता है कथन, अर्थात जो कोई भी बात, जो कुछ भी हम बोलते हैं वो narration होता है। ये दो प्रकार के होते हैं, डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच। तो डायरेक्ट स्पीच क्या है? जो हम सीधे-सीधे तौर पर किसी से बोलते हैं। इसमें वक्ता कथन को हूबहू उसी के शब्दों में व्यक्त किया जाता है। इसमें वक्ता के कथन को हूबहू उसी के शब्दों में व्यक्त किया जाता है। जैसे he said I am ready, उसने कहा कि मैं तैयार हूँ। उसने कहा कि मैं तैयार हूँ, यानी वक्ता जो है अपनी ही भाषा में अपने विचार को व्यक्त कर रहा है। अब दूसरा है इनडायरेक्ट स्पीच। जैसा कि नाम ही है, अप्रत्यक्ष कथन, अप्रत्यक्ष रूप से जो है उसको बोला जाएगा। इसमें किसी वक्ता के कथन को उसके शब्दों में न कहकर अपने शब्दों में व्यक्त किया जाता है। जब कोई वक्ता किसी बात को कहता है तो उसी की बात को कोई दूसरा व्यक्ति कैसे कहता है उसको हम इनडायरेक्ट स्पीच कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, जैसे पहला डायरेक्ट स्पीच में था he said I am ready, और इनडायरेक्ट स्पीच में है he said that he was ready, उसने कहा कि वह तैयार था। इसमें है कि उसने कहा कि मैं तैयार हूँ, उसने कहा इनडायरेक्ट में उसने कहा कि वह तैयार था, यानी दूसरा कोई उसके बारे में बता रहा है। तो अब हम आते हैं इसके कुछ रूल्स के बारे में। जब रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस में रहता है तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस नहीं बदलता है, केवल पर्सन बदलते हैं। अब हम लोग सबसे पहले ये समझेंगे कि रिपोर्टिंग वर्ब क्या है, रिपोर्टेड स्पीच क्या है, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। तो जैसा कि ये, ये सेंटेंस है एक डायरेक्ट स्पीच का, ही सेड, तो ही सेड, सेड यानी कहना, कहने का काम इसमें हो रहा है, वर्ब का काम हो रहा है, इसलिए ये रिपोर्टिंग वर्ब है। और इन्वर्टेड कॉमा के भीतर जो है वो रिपोर्टेड स्पीच कहलाता है। तो अक्सर इस टॉपिक पर चर्चा होती रहेगी, ये टॉपिक आते रहेंगे, इसलिए इसको जानना ज़रूरी है कि इन्वर्टेड कॉमा से बाहर रिपोर्टिंग वर्ब और इन्वर्टेड कॉमा के भीतर रिपोर्टेड स्पीच होता है। तो जब रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, यानी ये जो है जहाँ he said है ये प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, यानी he says हो या he will say हो, तो वैसी हालत में रिपोर्टेड स्पीच का टेंस नहीं बदलता है, केवल पर्सन बदलता है। जैसे एग्जांपल देखते हैं, he says, यहाँ सेड था लेकिन यहाँ पर सेज, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है। He says I am reading my book, ये डायरेक्ट स्पीच है। इसको इनडायरेक्ट में कैसे बनाएंगे, टेंस नहीं बदलेगा इसका। He says that he is reading his book, he says that first person subject के अनुसार, उसके बाद ही के साथ is reading, और ये फर्स्ट पर्सन ये भी सब्जेक्ट के अनुसार, तो ही का हिज होता है, his book. He says that he is reading his book, ये इनडायरेक्ट स्पीच हो गया। दूसरा है कि जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में रहे तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस तथा पर्सन दोनों बदलते हैं। ये प्रेजेंट में था, ये रिपोर्टिंग वर्ब जो है ये प्रेजेंट में था, तो केवल पर्सन बदल रहे थे, टेंस नहीं बदल रहा था, यानी ईच के जगह वाज नहीं हो रहा था। अब इसमें जो है देखते हैं जिसमें रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में रहेगा, जैसे he said to me, he said, ये सेड जो है पास्ट टेंस है, रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, तो इसमें रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस है ये और पर्सन दोनों बदलेगा। He said to me I am your friend, direct speech. He said to को टोल्ड में बदलेंगे, he told me that, first person subject के अनुसार, यानी ही के अनुसार, ही को यहाँ हम जब लाते हैं तो ही और ही के साथ जो है इज होता है, और जो इज को हम इसमें क्या किए हैं, वाज में बदल दिए हैं, क्योंकि यहाँ टेंस बदल गया है। He told me that he was, second person ये योर है, योर, तो your second person object के अनुसार, मी, मी के अनुसार ये ऑब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट है, तो मी को जब हम यहाँ लाएंगे तो आई का माई होता है, यू का योर होता है। उसी तरह he was my friend, he told me that he was my friend, ये इनडायरेक्ट स्पीच हुआ। अब रही बात पर्सन पोजीशन बदलने की, तो यदि रिपोर्टिंग वर्ब में फर्स्ट पर्सन दिया हो रिपोर्ट सॉरी रिपोर्टेड स्पीच में यदि फर्स्ट पर्सन दिया हो तो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं। रिपोर्टेड स्पीच में फर्स्ट पर्सन है, आई आई फर्स्ट पर्सन होता है, तो उसे रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे, यानी आई जिस पोजीशन में है उस पोजीशन में हम उसको ही को भी रख देंगे। सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, ये यू जो है योर, ये सेकेंड पर्सन है, यदि सेकेंड पर्सन दिया है तो इसको जो है हम ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेंगे, मी के अनुसार, तो मी का यहाँ पर माई हो गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये एक अभी फर्स्ट अभी बहुत ही छोटा सा टॉपिक मैंने अभी बताया है, इसके बहुत से रूल रेगुलेशन अभी बाकी हैं जो अगले वीडियो में आपको बताए जाएंगे। यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.